हेलो दोस्तों, पीटीईटी भर्ती 2023 को लेकर दोस्तों नया अपडेट आज जारी हुआ है। कॉलेज आवंटन और प्रवेश प्रक्रिया को लेकर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। तो दोस्तों पहला है आपका सवाल, मुझे मेरी चयन कॉलेज के अलावा अन्य कॉलेज मिली है, क्या दोस्तों मैं कॉलेज चेंज कर सकता हूं? तो इसका उत्तर है दोस्तों आपके सबसे पहले आपको अलॉटेड कॉलेज में एडमिशन लेना होगा, यानी कि जो भी आपके कॉलेज आई है उसमें एडमिशन लेना होगा और बाईस हजार रुपये ऑनलाइन फीस है आपको जमा करवानी होगी। उसके पश्चात है दोस्तों सेकंड है, मुझे मेरी पसंद की कॉलेज की बजाय अन्य कॉलेज अलॉट हुई है। तो दोस्तों नई कॉलेज अपवर्ड हेतु पूर्व में अलॉट कॉलेज में एडमिशन लेना होगा, जो कि मैंने अभी आपको बताया। सेकंड है दोस्तों अपवर्ड मूवमेंट में कौन सी कॉलेज भरनी है। तो दोस्तों इसका उत्तर है कि आपके द्वारा पूर्व में कॉलेज चॉइस में जो कॉलेज भरी थी उसमें अभी जो कॉलेज अलॉट हुई है उस कॉलेज के ऊपर क्रम में दोस्तों आपने प्रथम प्राथमिकता दी है कॉलेज, अगर उसमें एडमिशन आया तो दोस्तों आपका कॉलेज है चेंज नहीं होगा। अगर दोस्तों अलग कॉलेज आया तो आप कॉलेज चेंज कर सकते हैं। ये दोस्तों आपके इस पीडीएफ में दिया गया, आप स्वयं पढ़ोगे तो आपके और आसानी से समझ में आएगा। सेकंड है दोस्तों आपके फीस कितनी लगेगी। तो कॉलेज में फीस एक ही बार में होगी सत्ताईस हजार रुपये, जो कि दोस्तों किस किस के होंगे, पांच हजार रुपये रजिस्ट्रेशन और बाईस हजार रुपये दोस्तों आपके फीस है एडमिशन की होगी। ये सत्ताईस हजार रुपये के अलावा दोस्तों आपके कोई भी फीस चार्ज नहीं होगी। सेकंड है दोस्तों, यदि मैं अलॉट की हुई कॉलेज में प्रेजेंट नहीं होता हूं तो क्या मुझे दोबारा अवसर मिलेगा? प्रवेश हेतु केवल एक अवसर ही दिया जाता है, अतः ऐसी स्थिति में दोबारा अवसर नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये आपको सबसे इम्पोर्टेंट है। सेकंड है छठा, यदि अलॉट एडमिशन में लेता हूं तो कारणवश कॉलेज छोड़ता हूं तो क्या मेरी फीस वापस मिलेगी? तो दोस्तों अगर आपने फीस जमा करवा दी है तो कोई भी फीस आपको वापस नहीं मिलेगी। और फीस है किसकी वापस मिलेगी ये भी आपको बता देता हूँ। फीस दोस्तों उसी की वापस मिलेगी जिसकी कॉलेज अलॉट नहीं हुई है, यानी कि कॉलेज जिनको नहीं मिली है और पांच हजार रुपये दोस्तों जो फीस है रजिस्ट्रेशन के, वो दोस्तों आपको है पूरी प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात आपको मिल जाएगी। सेकंड है दोस्तों ई मित्र में कैटेगरी में गलती हुई है तो कोई भी सुधार नहीं कर सकते। नेक्स्ट है दोस्तों, अभी मैं थर्ड ईयर एग्जाम में एग्जाम दिए हैं और मेरी मार्कशीट नहीं आई है, तो दोस्तों आपके रिजल्ट आने के पश्चात ही आपका एडमिशन होगा। ऐसे ही दोस्तों ये आपके दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, फीस आपकी लौटाई जाएगी, यानी कि आपका कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो एक ही कंडीशन है, कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो, और बाकी किसी कंडीशन में आपकी फीस वापस नहीं होगी। और दोस्तों ये पूरी पीडीएफ है, आप कैसे डाउनलोड करोगे पीटीईटी भर्ती परीक्षा की, आप स्वयं पढ़ लेना, पूरे क्वेश्चनों के उत्तर दिए गए हैं फर्स्ट न्यूज एग्जाम के टेलीग्राम से जाकर। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें भर्तियों से रिलेटेड वीडियो के लिए।